Hello students, welcome to Magnet Brain. कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब बहुत अच्छे से होंगे। Myself Neha Verma from Magnet Brain. Students, Magnet Brain एक ऐसा यूट्यूब चैनल है जहां आपको किंडरगार्टन मींस केजी से क्लास ट्वेल्व तक आपको आपके पूरे सिलेबस का वीडियो मिलता है, वो भी hundred percent free. Yes student, hundred percent free मतलब यहां से पढ़ाई करने का, यहां से वीडियो देखने का आपको कोई भी पेमेंट नहीं करना पड़ता। ओके, तो चलिए शुरू करते हैं आज की पढ़ाई। स्टूडेंट्स, हम कर रहे हैं कक्षा एक का हिंदी, है ना, और पार्ट छह, पार्ट छह क्या है हमारा? chuho meow so rahi hai. याद है आपको? ये पूरा पार्ट हमने पढ़ा था बहुत मजे से और हमें बहुत मजा आया था। क्या था इस पार्ट में? इस पार्ट में चूहा शाही बताई गई है, माने चूहों का राज। क्यों था चूहों का राज? क्योंकि म्याऊं मतलब बिल्ली मौसी सो रही है, तो पूरे रसोई घर में दही, दूध पे, दही पे, चनों पे, पतीले पे किसका राज था? चूहों का राज था, है ना स्टूडेंट्स? तो ये पार्ट तो हमने पढ़ लिया बहुत अच्छे से, हमने उसका मतलब भी समझ लिया। अब इस वीडियो में आज हम करेंगे अभ्यास, exercise, ठीक है? चलो शुरू करते हैं। यस स्टूडेंट्स, तो ये बहुत आपका जो अभ्यास है इस पार्ट का वो बहुत सरल है। क्या करना है हमको? देखो, पढ़ो, पढ़ो माने रीड करना है आपको, पढ़ना है, है ना। class 1 कक्षा एक में रीडिंग करना, पढ़ना बहुत जरूरी होता है बच्चों। अगर आप जितना पढ़ोगे उतनी आपकी हिंदी अच्छी होगी, है ना, और सही पढ़ोगे तो सही लिखोगे, राइट। चलो शुरू करते हैं। आप भी मैम के साथ साथ पढ़िए। घर घर, घर के पीछे, प में कौन सी मात्रा है? प में है बड़ी की मात्रा। घर के पीछे, घर के पीछे, छत छत, छत के नीचे। यहां पे भी देखिए बड़ी की मात्रा लगी है और च में ए की मात्रा। घर के पीछे छत के नीचे। पा प में आ की मात्रा, ऊपर चंद्र बिंदु और व। पाओ पसारे, पाओ पसारे, पूछ सवारे। याद आया? पाओ पसारे पूछ सवारे। घर के पीछे छत के नीचे, पाओ पसारे पूछ सवारे। किसके बारे में बात हो रही है? बिल्ली मौसी के बारे में, मतलब म्याऊं के बारे में बात हो रही है, है ना। घर के पीछे छत के नीचे, पांव पसारे पूछ सवारे। आगे देखो और क्या हमको पढ़ना है। भ र, र में एक ही मात्रा रे, भरे पतीले।
त में बड़ी की मात्रा है तो खींच के बोलेंगे। पतीले, पतीले, है ना। भरे पतीले चने रसीले, मतलब पतीला किससे भरा हुआ है? बहुत ही स्वादिष्ट चने से भरा हुआ है, है ना। भरे पतीले चने रसीले। उसके बाद उल्टा मटका, मटके को उलट दो, है ना। उल्टा मटका देकर झटका, है ना। अब स्टूडेंट्स एक बात आपने नोटिस करी है, उल्टा मटका देकर झटका, मटका झटका, पतीले रसीले, राइमिंग वर्ड्स है, तुक मिल रहा है इनका, है ना। आखिरी में सब में ए ए की मात्रा लगी है, यहाँ पे भी ले, यहाँ पे भी ले, यहाँ पे भी क, यहाँ पे भी क, तो ये क्या है? ये राइमिंग है। जैसे हम बोलते हैं ना कैट रैट मैट, वैसे ही मटका झटका, रसीले पतीले, है ना। ये क्या है? तुक मिल रही है। आखिरी का जो शब्द है वो उनका स्वर एक जैसा है, है ना। ठीक है, समझ में आया आपको? उल्टा मटका देकर झटका, मटका उलट दिया चूहों ने, कैसे उल्टा? झटका देकर। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। यस, <coughs> मूछ मरोड़ो, मूछ मरोड़ो, है ना। पूछ सिकोड़ो, चूहों से क्या बोला जा रहा है? मूछ मरोड़ो पूछ सिकोड़ो। अब देखो यहाँ पे भी तुक मिल रहा है, मरोड़ो सिकोड़ो, है ना। मूछ पूछ, राइमिंग हुआ, तुक हो गई, है ना। पूछ मूछ कि फिर क्या है? मरोड़ो सिकोड़ो। उसके बाद देखिए नीचे उतरो, नीचे उतरो चीजें कुतरो, नीचे चीजें उतरो कुतरो, है ना। तो क्या हुआ, ये सारे तुक मिल रहे हैं, आखिरी का जो स्वर है वो सबका सेम सेम है। ठीक है, मूछ मरोड़ो पूछ सिकोड़ो, नीचे उतरो चीजें कुतरो। ठीक है, चलो आगे बढ़े। यस, अब यहाँ पे क्या है, चलो तो ये था हमारा पढ़ो। तो ये हमने रीडिंग कर ली और इस रीडिंग में हमने देखा कि हमें जो वाक्य जो हमने पढ़े हैं उन सब में राइमिंग साउंड आ रहा है, माने तुक एक जैसा स्वर सुनाई दे रहा है आखिरी में, तुक मिल रहे हैं, है ना। मरोड़ो सिकोड़ो, पूछ मूछ, उतरो कुतरो, है ना। तो ये सारे वाक्यों में हमें क्या सुनाई दे रहा है? एक जैसा स्वर आखिर में। ठीक है, चलो आगे क्या है अभ्यास वो देखते हैं। यस, चलो चूहा बनाए, बड़ा इंटरेस्टिंग है। चूहा बनाना तो सबको इजी आता है, है ना। यहाँ पे आप कैसे चूहा बनाओगे?
आपको तीन, तीन माने थ्री, आपको यहाँ पे कुछ कुछ इंस्ट्रक्शन दी गई हैं, कुछ कुछ लिखा गया है, उसे आपको फॉलो करके, माने वो जो वाक्य लिखे हैं उनके अकॉर्डिंग आपको चूहा बनाना है। ठीक है, तो चलो चूहा बनाने की कोशिश करते हैं स्टूडेंट्स। सबसे पहले लिखा है तीन लिखो, तो तीन लिख दे पहले, चलो तीन लिख देते हैं। ये हमने लिख दिया तीन, ऐसे लिखा जाता है तीन, यस। अब दूसरा क्या लिखा है, मूछ कान बनाओ। तो भैया ये तो पहले तीन हो गया, अब पहले मूछ बना दे, चलो मूछ बना देते हैं। ये हो गई चूहे की मूछ, ठीक है। अब कान बनाओ, तो ये बना दिए हमने कान, ठीक है। तो मूछ बन गई और कान भी बन गए। अब क्या बोल रहे हैं, आंखें और पैर बनाओ। तो चलो पहले जितना बना हुआ है उतना बना दे। यस, ये हमने बनाया था। उसके बाद हमने क्या किया था, हमने मूछ बनाई थी और कान बनाया था। अब हमें बनाने हैं आंखें और पैर, तो यहां पे हम बना देते हैं आंख चूहे की, ठीक है। अब हमें बनाने हैं पैर, तो भैया ऐसे अंदर लाओ, ये एक पैर बन गया, ये दूसरा पैर बन गया, ठीक है। तो ये चूहा दिख रहा है स्टूडेंट्स, बिल्कुल दिख रहा है। अब क्या बोल रहे हैं, पूंछ बनाओ। तो यहां पे हमने तीन लिखा, हम स्टेप बाय स्टेप बना रहे हैं स्टूडेंट्स, है ना। पहले हमने तीन लिखा, फिर हमने मूछ और कान बनाए, फिर हमने आंखें और पैर बनाए, अब हमें आखिर में पूंछ बनानी है। तो चलो पहले जो हमने बनाया था वैसा बना दे, है ना। उसके बाद हमने क्या बनाया था, उसके बाद हमने बनाई थी मूछें, कान, आंखें, और अब हम बना देते हैं, ये हमने बनाया था एक पैर, ये बनाया था हमने दूसरा पैर, और यहां बना दो चूहे की पूंछ। तो ये बन गया स्टूडेंट्स हमारा चूहा, है ना। हमने तीन से कैसे मजे से चूहा बना दिया। तो आप सब भी ट्राई करिएगा, बहुत इजी है। पहले मूछ और कान बनाओ, आंखें और पैर बनाओ, फिर पूंछ बना दो, तो ये बन जाएगा हमारा चूहा। स्टूडेंट्स एक और चूहा बनाना बताती हूं आपको नेहा मैम। चलिए कैसे बनता है चूहा, देखिए स्टूडेंट्स आपको एम बनाना आता है, चलो देखते हैं।
यस, सो स्टूडेंट्स, एक तो हमने तीन से चूहा बनाना सीखा, अब दूसरा जो चूहा हम बनाना सीखेंगे वो एम से बनाना सीखेंगे। चलो चलो एम बना दो। ये बन गया एम फॉर मंकी। उसके बाद वी फॉर वैन ऐसे बनता है ना, उसको टर्न कर दो, वो ऐसे है उसको ऐसे कर दो, तो ये बन गया वी फॉर वैन। ठीक है, अब टू बनता है ऐसे करके वन टू, तो ये बन गए टू। ठीक है, उसके बाद आर फॉर रैबिट होता है, स्मॉल आर, उसको आर को बना दो ऐसे, राइट। और ये बना दो आईज, तो आंखें, तो ये बन गया हमारा चूहा। ये चूहा, ये चूहे का मुंह, ये चूहे की पूंछ और ये चूहे की आंखें, है ना। तो आज आप हमने दो दो चूहे बनाने सीखे, एक तो आपने तीन से बनाना सीखा, थ्री से, और दूसरा आपने एम से बनाना सीखा, है ना। तो जरूर ट्राई करना स्टूडेंट्स ऐसा चूहा बनाना, राइट। तो चलो उसके बाद ओके सो स्टूडेंट्स, चूहा तो हमने सीख लिया और ये आ गई हमारी दोस्त सुहानी। तो सुहानी, यस, हमने चूहा बना लिया और आहा ये तो चूहा था, है ना स्टूडेंट्स। तो चलो आगे बढ़ते हैं अब। यस स्टूडेंट्स, अब यहां क्या करना है आपको, तुक मिलाओ आगे बढ़ो। ये जो चित्र दिख रहा है ये एक सांप का चित्र बना हुआ है ना, और इसके शरीर में कुछ शब्द लिखे हुए हैं, राइट। जैसे लिखा हुआ है सोई, ये क्या लिखा है, सोई खोई, है ना। तुक मिलाओ, तुक मिल रहे हैं। अभी आपने पढ़ा, आपको मैम ने बताया तुक मिलना क्या होता है, शब्दों का जो आखिरी स्वर है उनका एक जैसा उच्चारण होना। जैसे सोई खोई, दोनों में आखिरी में ई ई आ रहा है, है ना। तो यहां पे आपको एक शब्द लिखा है, उसका दूसरा ही तुक मिलता हुआ शब्द आपको दूसरा लिखना है। और कहां से ढूंढेंगे हम, हमने जो पाठ पढ़ा ना, chuho meow so rahi hai, उसमें से हम शब्द ढूंढ के निकालेंगे, ठीक है। तो सोई खोई, ये तो एक हमें मिल गया। क्या है हमारा शब्द, सोई, और इसके साथ वाला क्या है, खोई, ठीक है। दोनों का तुक मिल रहा है, यस। अब दूसरा शब्द लिखा है पतीले, पतीले, तो उसका कौन सा शब्द होगा जिसका तुक मिल रहा है, रसीले। तो पतीले का क्या हो जाएगा स्टूडेंट्स, पतीले का हो जाएगा रसीले, बड़ी की मात्रा, ठीक है, रसीले, पतीले रसीले। उसके बाद है मटका, मटका, तो उसका क्या हो जाएगा, झटका।
तो मटके का जो तुक मिल रहा है जिस शब्द से, वो हो जाएगा झटका। ठीक है, तो ऐसे हम तुक वाले शब्द साथ में लिखेंगे। उसके बाद है पसारे। पसारे का कौन से शब्द से तुक मिलेगा, याद करो, सवारे। पांव पसारे पूछ सवारे, याद आया? तो पसारे का क्या हो जाएगा? सवारे। स वा ऊपर चंद्र बिंदु रे, सवारे। ठीक है, उसके बाद है मरोड़ो। क्या था, क्या था बताओ? मूछ मरोड़ो पूछ सिकोड़ो। तो मरोड़ो का जो तुक मिल रहा है जिस शब्द से, वो हो जाएगा सिकोड़ो। स सी सिकोड़ो। ठीक है, सिकोड़ो, मरोड़ो, सिकोड़ो। उसके बाद है उतरो। उतरो का कौन से शब्द से तुक मिलेगा? नीचे उतरो, चीजें कुतरो। तो उतरो का क्या हो जाएगा? कुतरो। क का में छोटे ओ की मात्रा, कुतरो। कुतरो, कपड़े कुतरना, चूजे कुतरते हैं ना कपड़े, कुतरना माने काटना, ऐसे दांतों से कुतरते हैं। ठीक है, तो स्टूडेंट्स ऐसे हमने उन शब्दों को लिखा जिनसे इन शब्दों का तुक मिल रहा है, है ना। मतलब आखिरी का जो शब्द है उनका उच्चारण एक जैसा आ रहा है। सोई खोई, पतीले रसीले, पसारे सवारे, उतरो कुतरो, आ, मटका झटका, मरोड़ो सिकोड़ो। ठीक है, तो ये आप कर लेना, बहुत आसान है। लेकिन स्टूडेंट्स पढ़ना बिल्कुल ठीक से, क्योंकि अगर आप ठीक से पढ़ोगे तो आप ठीक से लिखोगे, राइट। तो यहां हमने अपना अभ्यास पूरा कंप्लीट कर दिया। तो यहां आपकी कवि, हमारा जो पाठ था chuho meow so rahi hai, वो भी हो गया और अभ्यास भी हो गया, राइट। तो इस अभ्यास का पूरा एक्सप्लेनेशन आपको कहां मिल जाएगा स्टूडेंट्स? Magnet Brains की वेबसाइट पर। गूगल को ओपन करना, गूगल में वेबसाइट डालना, ये पेज ओपन हो जाएगा। class 1 पे क्लिक करना, आपके class 1 के सारे सब्जेक्ट ओपन हो जाएंगे। यहां आप हिंदी पे जाना, जैसे ही क्लिक करोगे आपको सारे टॉपिक चैप्टर वाइज यहाँ पे मिल जाएंगे। ओके स्टूडेंट्स, तो ये सब आपको कहां मिलता है? Magnet Brains पर। यहां पर आपको किंडरगार्टन से क्लास 12 तक ऑनलाइन स्कूल एजुकेशन बिल्कुल फ्री में मिलती है स्टूडेंट्स। ओके, तो बस कहीं और जाने की क्या जरूरत है, राइट। तो चलिए आगे के, आगे का पाठ या आगे की कविता हम आने वाली वीडियो में करेंगे। Till then bye bye, take care.